आपकी एक गलती आपके चैनल का मॉनिटाइजेशन डिसेबल करवा सकती है दोस्तों अगर आप अपने चैनल के वीडियो में टाइटल, डिस्क्रिप्सन और टैग यूज़ करते हैं तो मैं आपसे हाँ जोड़ कर रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज आप इस वीडियो को मेरे इस वीडियो को एक बार जरूर देखें क्योंकि आज मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो सायद आगर आप ये गलती कर रहे हो या फिर करते हो अपने चैनल पर तो फिर आपके जो यूटूबर बनने का सपना है उस पर पानी फिर सकता है और आपका सपना सपना ही रह जाएगा क्योंकि मैं आपको एक ऐसी चीज बताने वाला हूँ जिसकी वज़े से आपके चैनल का मॉनटाइजेशन डिसेबल किया जा सकता है दोस्तों आपसे मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर दें वैसे तो मैंने कल आपको एक वीडियो बनाई थी आप यहां पर स्क्रीन सॉट देख सकते हैं यह है मेरा चैनल मुबाइल मसाला जहां पर एक नई प्रॉब्लम आई है पहले अभी तक यूटूब के अंदर डिमोर्टाइजेशन की जो प्रॉब्लम आती थी वो reuse content या फिर आपका content अच्छा नहीं है वो YouTube advertisement friendly नहीं है इसकी वज़े से आपके चैनल को डिमोर्टाइज किया जाता था लेकिन दोस्तों एक नई चीज YouTube के अंदर आ चुकी है अगर आप अपने title या फिर description या फिर tag में कुछ ऐसी चीज़े use करते हैं जो YouTube guidelines के खिलाब है जैसे metadata metadata means की बहुत सारे data आप अपने description में add कर रहे हो tags में add कर रहे हो तो उससे भी आपके चैनल का जो monetization ने disable किया जा सकता है आप यहाँ पर screenshot देख सकते हैं कि यहाँ पर जो message आया है ये metadata का आया है कि आपने description tag में और अपने title में जो चीज़े use की हैं वो हमारे misleading कर रहे है meta data है पूरा बहुत सारा data आपने भर दिया है जो हमारे guidelines के खिलाब है जिसकी वज़े से आपके channel को demotize किया जाता है अब दोस्तों अगर आप यह गलती करते हो अगर आप अपने channel पर ज़्यादा description लिखते हो ज़्यादा ज़्यादा tag यूज़ करते हो तो भी आपके channel पर समस्या आ सकती है सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि समस्या कब आएगी और आपको इससे कैसे चुटकारा पाना है अगर आप यह गलती कर रहे हो तो यह गलती कैसे आपको सही करने है आपको क्या करना दोस्तों आप title में जो लिख रहे हो जो आप video मता रहे हो वो तो आप title लिखिए लेकिन जो आप tag में यूज़ कर रहे हो title से related जो tag यूज़ कर रहे हो वही tag आपने अपने description में भी डाल दिया है और बहुत सारे copy paste करके आपने बहुत सारा data उसमें fill कर दिया है मतलब आपको पता है description में 5000 word तक आप लिख सकते हो लेकिन अगर आप 5000 word में, अगर आप 4000 word लिखते हैं तो ये YouTube metadata के policy में आता है इसकी वज़े से अब आपके channel को demortize किया जा सकता है तो आपको ये गलती नहीं करनी है आपको अपने description में वही चीज लिखनी है जो आपके video में है limited चीजे लिखें, थोड़ी बहुत ही link दें अपनी जितने भी social media platform से अगर आप affiliate marketing के link देना चाहते हैं वो भी दे सकते हैं थोड़ा बहुत आप description लिख सकते हैं तो मैं आपको एक criteria बता देता हूँ कि कितना आपको लिखना चाहिए best रहेगा तो 1000 से लेकर 1500 words तक आप इसके बीच में आराम से अपने description में लिख सकते हैं लेकिन अगर आप इसको cross करते हैं ज़्यादस ज़्यादा tag यूज़ करते हैं 5000 word में आप 4300, 3500 tag यूज़ करते हैं मतब word लिखते हो तो फिर आपके channel पर meta data वाली policy लगा कर आपके channel को demortize किया जा सकता है अब आपको यहाँ पर मैं skin source share करूँगा कि जब यह mortization disable हुआ दोस्तों तो मेरे channel पर जो wash time यह तो एक साल बाद बंद channel delete हो गया था लेकिन अब इसमें फिर से wash time complete करना पड़ेगा फिर से 4000 घंटे wash time complete करना पड़ेगा क्योंकि 30 दिन बाद तो आप reply कर सकते हैं लेकिन तभी reply कर सकते हैं जब आपके channel पर जो एक साल पहले आपके आज से लेकर एक साल पहले तक का जो wash time है वो 4000 घंटे होना चाहिए अगर वो आपका complete नहीं हुआ है अगर आपने कोई video delete कर दिये हैं तो फिर आपके लिए दिक्कत हो सकती है फिर आपके demotization on नहीं किया जा सकता है 30 दिन बाद क्योंकि आपका जो wash time है वो complete नहीं होगा जैसे कि मेरे channel का हुआ है इसी की वज़े से अब मैं 30 दिन बाद भी इसे reapply नहीं कर सकता हूँ जब तक ये पूरा wash time complete नहीं हो जाएगा आपका जो channel है demotize हो सकता है तो दोस्तो बस इस वीडियो में इतना ही आसा करता हूँ ये वीडियो आपको काफी पसंद आयोगी फिर मिलता हूँ एक और नहीं वीडियो में तब तक अब नख्याला के जहिन जैभारत